haryana की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें S T V Haryana news.
नमस्कार, आपके साथ मैं अनामिका अजय मिश्रा। कोरोना की चेन टूटेगी क्या, ये सवाल इसलिए ज्यादा अहम हो जाता है क्योंकि haryana में आज से संपूर्ण लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। ऑलरेडी तमाम जिले जो हैं वो संपूर्ण लॉकडाउन में जा चुके हैं और ये उम्मीद की जा रही है कि इस दरमियान चीजों को दुरुस्त किया जाएगा और हम बेकाबू कोरोना को काबू में कर सकेंगे। रिपोर्ट देखिए।
देश में कोरोना का कहर लगातार जारी है। आए दिन मामलों में उछाल आ रहा है। आज के ताजा आंकड़ों में हालांकि थोड़ी कमी आई है, लेकिन मौतों का आंकड़ा अभी भी एक दिन में तीन हजार के पार है। आइए ग्राफिक्स के जरिए नजर डालते हैं देश में कोरोना की वर्तमान स्थिति पर। देश में कोरोना बेकाबू, एक दिन में तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ सैंतालीस नए मरीज, चौबीस घंटे में तीन हजार चार सौ सत्रह मरीजों की मौत, एक दिन में तीन लाख सात सौ बहत्तर मरीज हुए डिस्चार्ज। अब तक कुल केस एक करोड़ निन्यानवे लाख पच्चीस हजार छह सौ चार। अब तक एक करोड़ बासठ लाख तिरानवे हजार तीन मरीज हुए ठीक। अब तक दो लाख अठारह हजार नौ सौ उनसठ मरीजों की मौत। देश में चौंतीस लाख तेरह हजार छह सौ बयालीस एक्टिव केस। अब तक पंद्रह करोड़ इकहत्तर लाख अट्ठानवे हजार दो सौ सात वैक्सीनेशन। उधर कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने रविवार को केंद्र और राज्य सरकारों को कोविड संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए लॉकडाउन पर विचार करने की सलाह दी है। देश की शीर्ष अदालत ने महामारी की दूसरी लहर का मुकाबला करने के उपायों पर अधिकारियों से सुनवाई के बाद इस संबंध में आदेश पारित किया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, महामारी की दूसरी लहर में संक्रमण की निरंतर वृद्धि को देखते हुए हम केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को निर्देश देते हैं कि वो वायरस के प्रसार को रोकने और खत्म करने के उपायों पर ध्यान दें। इसके साथ ही शीर्ष अदालत ने कोरोना के इलाज के लिए ऑक्सीजन की आपूर्ति, मरीजों को अस्पताल में भर्ती करने की नीति और टीकाकरण अभियान का आदेश जारी किया है। कोर्ट ने केंद्र सरकार को राज्यों में ऑक्सीजन का आपातकालीन भंडार बनाने का निर्देश दिया है ताकि किसी भी स्थिति में मरीजों के लिए खतरा न हो। कोर्ट ने राज्यों को वैक्सीन महंगी कीमत पर मिलने पर भी सवाल उठाए हैं। वहीं मामले की गंभीरता को देखते हुए haryana में भी राज्य सरकार ने एक हफ्ते का लॉकडाउन लगा दिया है। प्रदेश के गृहमंत्री अनिल विज ने भी ट्विटर पर इसकी जानकारी देते हुए लिखा कि तीन मई दिन सोमवार से सात दिन के लिए सारे haryana में पूर्ण लॉकडाउन घोषित किया गया है। आइए इसी बीच नजर डालते हैं haryana में कोरोना की वर्तमान स्थिति पर।
haryana में कोरोना की रफ्तार बरकरार, एक दिन में तेरह हजार तीन सौ बाईस नए मरीजों की पुष्टि। गुरुग्राम में तीन हजार छह सौ नौ नए केस, फरीदाबाद में एक हजार सात सौ पचपन नए केस, सोनीपत में नौ सौ चौंतीस नए केस, हिसार में आठ सौ उन्यासी नए केस, पानीपत में सात सौ चौरानवे नए मामले, करनाल में सात सौ तिहत्तर नए मामले, सिरसा में छह सौ अड़तीस नए मामले, महेंद्रगढ़ में पांच सौ तिरासी नए केस, रोहतक में पांच सौ पच्चीस नए मामले, भिवानी में चार सौ अट्ठाईस नए केस, जींद में चार सौ पांच नए केस, यमुनानगर में तीन सौ उनचास नए मामले, एक दिन में एक सौ पैंतालीस मरीजों की मौत। अब तक चार हजार चार सौ छियासी मरीजों की मौत, कुल मरीज पांच लाख चौदह हजार के पार, एक्टिव मरीज सत्तानवे हजार के पार। कोरोना के इस माहौल में लगातार अपील की जा रही है कि लोग अपनी सेहत का ख्याल रखें और बेवजह घर से बाहर ना निकले। वहीं स्वास्थ्य संगठनों का यहां तक कहना है कि लहर बीच मई के महीने में और पीक तक जाएगी। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का देश में पूर्ण लॉकडाउन का विचार कहीं ना कहीं ठीक नजर आता है। Bureau report, Haryana news.
कोरोना की चेन को तोड़ा जाए, जिस कोशिश के लिए, जिस उम्मीद के साथ ये कठिन फैसला लिया गया, आ, ये कहाँ तक साकार हो सकेगा और हम सफल हो पाएंगे, ये भी एक देखने वाली बात होगी। क्या पूरे देश में लॉकडाउन की जरूरत है? इस पर चर्चा तब से ज्यादा होनी शुरू हो गई है जब से सुप्रीम कोर्ट ने एक सुझाव दिया है केंद्र को कि वैक्सीनेशन को लेकर तो आप प्राइस को लेकर रिवाइज कीजिए, चीजों को दुरुस्त कीजिए, लेकिन साथ में ही ये एक सलाह दे रहा है कोर्ट आपको कि आप लॉकडाउन पर विचार कीजिए ताकि कोरोना को, इस बढ़ती महामारी को रोका जा सके, चेन को तोड़ा जा सके। haryana में तेरह हजार तीन सौ बाईस मरीज बीते चौबीस घंटों में उभर कर सामने आए, एक बड़ा आंकड़ा है। रोकने की भरपूर कोशिश हो रही है, हमारे कोरोना वॉरियर्स जुटे हुए हैं, लेकिन इस चेन को नहीं तोड़ा जा सक रहा है। कोरोना का लगातार खतरा मंडरा रहा है। इस बीच में बीते कुछ दिनों से ऑक्सीजन को लेकर काफी परेशानियां सामने आई थी, पूरे देश भर में यही हालात रहे। अगर प्रदेश की हम बात करें, कई जिलों से ऑक्सीजन की कमी को लेकर खबरें निकलकर सामने आने लगी थी। अस्पतालों ने ट्वीट करना भी शुरू कर दिया था कि कैसे आ, आ, हम परेशान हो रहे हैं, मरीजों को दम तोड़ते हुए देख रहे हैं, ऑक्सीजन की आपूर्ति की जाए।
ये कोशिश रही सरकार की भी और केंद्र की तरफ से haryana का कोटा भी बढ़ाया गया, जिसके बाद से अब haryana के पास पर्याप्त ऑक्सीजन है। खुद मुख्यमंत्री ने इसका जिक्र किया, बार बार किया और वो ये जरूर कहते रहे कि जहां कहीं पर भी ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रहा है वहां ट्रांसपोर्टेशन को लेकर थोड़ा सा हमें चीजों को दुरुस्त करने की जरूरत है और वो हम कर रहे हैं, हम उसमें लगे हुए हैं, पहुंचा रहे हैं ऑक्सीजन। कई जगहों पर हालात पहले से सामान्य हुए हैं। जैसे बात अगर हम सिरसा की करें तो सिरसा में पिछले कुछ दिनों से, तीन चार दिनों से जो ऑक्सीजन की किल्लत थी वो बीते दो दिन से ठीक है। वहां पर बहुत बेहतर तरीके से ऑक्सीजन की सप्लाई अब हो रही है। लोगों को, डॉक्टर्स को, अस्पतालों को पहले के मुकाबले ज्यादा राहत है। हमारे संवाददाता राकेश गुप्ता जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। राकेश, आज लॉकडाउन का, पूर्ण लॉकडाउन का पहला दिन, किस तरह की चीजें देख रहे हैं आप? क्या जो तस्वीरें नजर आ रही हैं वो कोरोना के चेन को तोड़ने में मददगार हैं?
हाँ बिल्कुल, देखिए आप जानते हैं कि लॉकडाउन का मकसद यही होता है कि कोरोना चेन को तोड़ा जाए, क्योंकि लॉकडाउन में इस समय निकलने की भी पाबंदी है घर से बाहर। जब लोग जब सारे रूल्स फॉलो किए जा रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग रखी जाए और हर तरह से लोग आपस में ना मिलें, क्योंकि आप जानते हैं कि अब एरियल रूप से भी जो है बताया जा रहा है कि ये वायरस ये स्प्रेडिंग हो रही है, तो ऐसे में लॉकडाउन, क्योंकि हालांकि मुख्यमंत्री आप जानते हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, लगातार कहते रहे कि लॉकडाउन जो है अंतिम विकल्प होगा। अब haryana में इस समय जो है एक लाख से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं और तेरह से पंद्रह हजार केसेस जो हैं आ रहे हैं, तो ऐसे में लॉकडाउन जो है कल फैसला लिया गया है, एक सप्ताह का पूर्ण लॉकडाउन है। और पूर्ण लॉकडाउन से पहले आप जानते हैं कि सरकार ने आदेश दिए थे कि छह बजे दुकानें बंद होंगी और इसका मकसद भी वही था कि भीड़ भाड़ ना हो बाजारों में, दुकानों पर, ताकि किस तरह के लोगों में इस वायरस की स्प्रेडिंग ना हो और इस वायरस को लेके जो है आगे ज्यादा केसेस ना बढ़े। लेकिन इन सारे प्रयास जो हैं पूरे साबित नहीं हुए, जिसके चलते ये लॉकडाउन लगाना पड़ा। वीकेंड लॉकडाउन भी आप जानते हैं सैटरडे और संडे में के लिए जो शनि इतवार को लगाया गया, नौ जिलों में था, लेकिन अब पूरे संपूर्ण haryana में है, उसका व्यापक असर जो है जिलों में देखने को मिल रहा है। और हम यही मानते हैं, हमारी हम दुआ भी यही करते हैं कि इस लॉकडाउन के दौरान लोग घरों में रहेंगे और जो इस कोरोना की चेन है, क्योंकि अब भयावह रूप धारण कर चुका है और इसमें जो है मौतें भी ज्यादा हो रही हैं, अब वो चेन इससे टूटेगी और नतीजे जो हैं बिल्कुल, क्योंकि सरकार हर तरह से मॉनिटरिंग कर रही है सारी सिचुएशन की, तो अंतिम दौर में, इस लॉकडाउन के अंतिम दौर में जो है उन परिणामों को, उन रिजल्ट्स का अध्ययन भी होगा और बाकी फैसले, क्योंकि आप जानते हैं कि कोविड के दौरान जो सारे फैसले हैं वो डेली बेसिस पर होते हैं और वो फैसला जो है जो बाद में अंतिम चरण में जो है लिया जाएगा। जी
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया राकेश इस तमाम जानकारी के लिए। नजर बनाए रखे, लौट कर आते रहेंगे। और राकेश गुप्ता की तरह हम और संवाददाताओं के साथ भी जुड़ेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि प्रदेश में क्या हालात है। फिलहाल कोरोना को लेकर इसकी चेन को तोड़ने के लिए बहुत कठिन फैसला लिया गया। हालांकि सरकार ने, आपने सुना, हमने बार बार आप तक ये रिपोर्ट भी पहुंचाई कि मुख्यमंत्री लगातार ये कहते रहे, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ये कहते रहे, आर्थिक गतिविधियों को हम नहीं रोकेंगे, हम संपूर्ण लॉकडाउन पर अभी नहीं विचार कर रहे, यह आखिरी विकल्प होगा। लेकिन सरकार ने भी ये समझा कि महामारी लोगों को जिस तेजी के साथ अपनी जद में ले रही है, अपनी चपेट में ले रही है, यह बहुत ज्यादा जरूरी है कि पहले लॉकडाउन किया जाए, उसके बाद चीजों को और ज्यादा दुरुस्त करने की कोशिश की जाए। हालांकि संपूर्ण लॉकडाउन लगाने से पहले ही haryana सरकार ने जो कोशिशें की, जैसे ऑक्सीजन की खेप का कोटा जैसे ही केंद्र सरकार की तरफ से बढ़ाया गया तो राज्य सरकार ने उस पर तुरंत अपना किरदार निभाते हुए ऑक्सीजन की खेप लाने की कवायद शुरू कर दी और हमारे पास अभी ऑक्सीजन की दो खेप पहुंच चुकी हैं, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की किल्लत काफी कम होती हुई नजर आ रही है। जहां कहीं पर अभी नहीं पहुंची, ऐसा नहीं है कि सभी जगहों पर ऑक्सीजन की आपूर्ति हो गई है जहां से जितनी डिमांड थी, लेकिन जहां कहीं पर भी नहीं पहुंची उसके लिए खुद बीते दिन मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि ट्रांसपोर्टेशन को लेकर थोड़ी बहुत जो प्रॉब्लम्स हैं, दूरियां जो बीच में आ रही हैं, इसको हम पाटने का काम कर रहे हैं और चीजों को व्यवस्थित कर रहे हैं। कोरोना को लेकर एक तरीके से ऑन व्हील ऑक्सीजन बनाने की भी कोशिश जो है वो प्रदेश सरकार की है। I M A से पैरामेडिकल स्टाफ और डॉक्टर्स की जो मदद मांगी गई है स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज की तरफ से, वो भी काफी सराहनीय काम है ताकि बेड्स की संख्या बढ़ाई जा सके। और अभी मौजूदा अस्पतालों में बेड्स की संख्या बढ़ाए जाने से बढ़ाए जाने की जरूरत है और इससे भी कहीं ज्यादा जरूरी है कि अस्पतालों को बढ़ाया जाए। एकाएक कैसे अस्पताल बनेंगे, इसके लिए अनिल विज ने पूरा ब्यौरा रखा, खाका पेश किया और कहा कि I M A हमारी मदद करे क्योंकि पैरामेडिकल स्टाफ और डॉक्टर्स की भी हमें इन अस्पतालों में जरूरत होगी और जहां ज्यादा मामले निकलकर सामने आ रहे हैं वहां पर हम इस तरह के अस्पताल बनाएंगे। इसके लिए अनिल विज ने I M A से अपील की और वो लगातार आ, तीन दिनों तक ये अपील करते हुए जरूर नजर आए। I M A ने भी अपना पूरा सपोर्ट करने की बात कही है। इस इतनी कोशिशों के बाद, इतने प्रयासों के बाद भी कहीं ना कहीं ये साबित हुआ है कि कोरोना के मामलों को रोकने में हम हर तौर पर नाकामयाब रहे। ये मामले बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, खासकर दिल्ली से लगते इलाकों में जहां सबसे पहले वीकेंड लॉकडाउन लगाया गया। नौ जिलों में वीकेंड लॉकडाउन लगाया गया। बात करें टॉप थ्री की तो गुरुग्राम, फरीदाबाद और सोनीपत ऐसे जिले रहे जहां पर सबसे ज्यादा मामले निकलकर सामने आए। बीते साल भी इन्हीं जिलों में आंकड़े जो थे वो बहुत तेजी के साथ बढ़े थे। इस बार ज्यादा जो भयानक एक किस्सा है या हिस्सा है हम कह सकते हैं इस संक्रमण का, वो ये कि मौतें पहले के मुकाबले ज्यादा हो रही हैं। जब इस पर विशेषज्ञों से बात की जाती है तो तीन नए म्यूटेंट की बात उनकी तरफ से सामने आती है जो बहुत ज्यादा खतरनाक है। हमारे साथ हमारे संवाददाता लाजपत जुड़ गए हैं सोनीपत से ज्यादा जानकारी ले लिए हुए। सोनीपत में तालाजड़ी का कैसा असर दिख रहा है लाजपत?
जी बिल्कुल अनामिका, इस वक्त देखिए हम बाजार में हैं। ये बाजार है बाजार है जो तस्वीरें बयान करती हैं कि जो दुकानदार हैं, छोटे मोटे दुकानदार हैं, जिन्होंने अपने बाजार को बिल्कुल लॉकडाउन कर दिया है। ये बंद बाजार है और कहीं ना कहीं प्रशासन की जिम्मेवारी बनती है कि इस बाजार की जिम्मेवारी इसलिए कि पीछे से कोई अनहोनी ना हो। और ये बाजार जो लगातार जो मांग कर रहा है, एक बाजार की जो दुकानदार हैं, ये छोटे छोटे जो दुकानदार हैं जिनका बाजार बंद है, उन्होंने एक ही सिर्फ डिमांड की है कि सरकार और प्रशासन इस बात पर जरूर ध्यान दे ताकि ये जो बाजार है इनकी सुरक्षा का ध्यान दे। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो बाजार की दुकानें बंद है उनके किराए की सबसे बड़ी समस्या है और दुकान की और मकान की और बिजली के बिल की और अन्य जो खर्चे हैं जो दुकान से कमा कर खाते थे वो कहीं ना कहीं इस बात को जरूर मांग रहे हैं कि लगातार जो है ये जो खर्चे हैं इन पर सरकार विशेष ध्यान दे, क्योंकि लगातार जैसे जैसे कोरोना बढ़ रहा है वैसे वैसे मरीज बढ़ रहे हैं और लगातार मरीज और जो कोरोना के मौत हैं वो आंकड़े बढ़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये काफी बड़ी समस्या है। बाजार ने इस बात को जरूर मान लिया है कि हम लॉकडाउन कितना भी लंबा चले उस बात को लेकर जरूर ध्यान देंगे, सरकार का साथ देंगे, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार और प्रशासन को आगे आना होगा ताकि इस बाजार की सुरक्षा है। क्योंकि कल ही की बात करें अनामिका, आप इस बात को भी जानते हैं कि कल जो एक बाजार में एक दुकान में बेचारे के गरीब व्यक्ति की दुकान में जलकर पूरी खाक हो गई और इस खाक की जिम्मेवारी बनती है कि सरकार और प्रशासन को आगे आना चाहिए। इससे जो ये दुकान है, बाजार है, जैसे ये दिखाई दे रहा है आपको, ये इस बाजार की जो दुकानें हैं वो कहीं ना कहीं मांग करती हैं कि क्योंकि रोजमर्रा के जो खर्चे हैं वो कहीं ना कहीं दुकानों से चलते हैं, अपना घर चलता है। अब बाजार पूर्ण तरीके से लॉकडाउन हो चुका है, सभी दुकानों ने अपनी दुकान को लॉक कर दिया है। तो इस बात को के खर्चे हैं जैसे बिजली बिल है या शिक्षा का, स्वास्थ्य का, सब चीजों का जो है सरकार की जिम्मेवारी बनती है। दुकान का, मकान का जो किराया है या बिजली बिल है उन पर विशेष ध्यान दिया जाए अनामिका, ताकि जो किराया है उन पर जरूर सरकार ध्यान दे, प्रशासन ध्यान दे, ताकि लोगों के अंदर के डर का माहौल ना बने। क्योंकि जैसे जैसे कोरोना के पेशेंट बढ़ रहे हैं, मौतों के आंकड़े बढ़ रहे हैं, ये चिंता का विषय है। लेकिन बाजार पूरी तरीके से
लाजपत, आवाज पहुंच नहीं रही आप तक, आप फोन पर हैं क्या?
जी बिल्कुल दोनों चीजों को।
बिल्कुल, आपने क्या क्या बंद है यह बताया लाजपत। साथ में हम ये जानना चाह रहे हैं किन किन चीजों को छूट है, जैसे कि डॉक्टर्स की डॉक्टर्स को छूट मिली है, मीडिया को छूट है, एसेंशियल सर्विसेज में क्या क्या काउंट किया गया है, क्योंकि बहुत देर शाम गाइडलाइंस जारी किया गया था। तो जो लोग अभी अभी हमारे साथ जुड़े हैं, जो ये जानना चाह रहे हैं कि ये संपूर्ण लॉकडाउन मतलब क्या, पिछली बार की तरह पूरी तरह से जनता कर्फ्यू या क्या, थोड़ा और विस्तार में उन्हें बताएं।
जी बिल्कुल, देखिए उन्हीं चीजों की जरूरतमंद की जो चीजें हैं, जैसे परचून की दुकान है या अन्य जो दुकानें हैं, उनको जरूर छूट है, लेकिन छूट इसलिए है कि वो पहले खाद्य पूर्ति विभाग से अपनी परमिशन ले, कोविड की परमिशन ले, ताकि कोई पेशेंट कर जो कोविड का पेशेंट ना आए दुकान पर। जो दुकान के पालन है, जो कि गाइडलाइंस है सरकार की, उन पालना करे। क्योंकि लगातार जैसे हमने दो हज़ार बीस में भी देखा था, जैसे परचून की दुकान थी या डॉक्टर्स की दुकान थी या मेडिकल्स थे, उनको सरकार की तरफ से गाइडलाइंस दी गई थी, उनका पालन जो व्यक्ति करते हैं या जो उनकी गाइडलाइंस
है या जो दूध की है, दही की है, जो रोजमर्रा की चीजें हैं, वो पहले अपनी खाद्य पूर्ति विभाग से अपनी परमिशन ले, ताकि विभाग जो उसको परमिशन दे उसकी जो कॉपी है वो अपने दुकान पर लगाए और सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान
दुकान पर लगाए और सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान दे।
ठीक है, ये तमाम चीजें मैं चाहूंगी लाजपत, चूंकि अभी अभी लाइव तस्वीरें हमें मिलनी शुरू हुई हैं, तो जरा आप कैमरा घुमाते हुए हमें दिखाइए और ब्रीफ करें कि लॉकडाउन का पहला दिन सोनीपत में कैसा दिख रहा है।
और जो बिल्कुल इस वक्त हम बाजार में हैं, बाजार की तस्वीरें बयान करती हैं अपने आप को कि पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है। ये बाजार जो बयान करता है आपके सामने लाइव तस्वीरों में बयान करते हैं कि बाजार जो पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है, इस बाजार ने मान लिया है, ये दुकानदारों ने मान लिया है कि पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है। लेकिन ये बाजार एक अपील जरूर करता है कि जो दुकान का जो किराया है, मकान का जो किराया है या बिजली बिल है, रोजमर्रा के जो खर्चे हैं, इन पर सरकार विशेष ध्यान दे, क्योंकि बाजार पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है। बाजार बंद होने की जो सबसे बड़ी यही समस्या है कि जो दुकानों का किराया है, मकान का किराया है या अन्य जो खर्चे हैं, उनको कहीं ना कहीं जरूर ध्यान दिया जाए सरकार, ताकि लोग लोग इस बात से जरूर संतुष्ट हों। क्योंकि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक
हजार रुपए एक व्यक्ति पर लगातार जो है बोझ पड़ता हुआ नजर आ रहा है। जैसे कि बाजार की बात करें तो जो जो रोजमर्रा के दुकानदार हैं, छोटे मजदूर और मजबूर हैं, जो कमा कर खाते हैं, अपना घर चलाते हैं, उनकी दुकानें बंद हैं, जिसकी दुकान से उनका घर चलता था। तो सरकार को इस पर, प्रशासन को आगे आना चाहिए। उन लोगों से जरूर अपील है।
प्रशासन को आगे आना चाहिए, उन लोगों से जरूर अपील है संयम और शांति बनाकर रखें। जिनकी दुकानें और मकान किराए पर हैं, उनको इस महामारी में जरूर आगे उनका सहयोग देना चाहिए, क्योंकि लगातार जो दुकानें हैं जिनकी किराए पर हैं, जो दुकानदार किराए पर बैठे हुए हैं, उनका आपस में तालमेल रहे और उनको संयम और शांति की भी जरूरत है। लेकिन सरकार को भी आगे आना चाहिए, सख्ताई की भी जरूरत है। हमने देखा था, अब दो हज़ार इक्कीस है, दो हज़ार इक्कीस में जैसे जैसे कोरोना के पेशेंट बढ़ रहे हैं, मौतों के आंकड़े बढ़ रहे हैं, उसको मद्देनजर रखते हुए सरकार को ठोस कदम उठाना पड़ा और ये बाजार पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है। लेकिन जरूर उन चीजों पर सरकार को और प्रशासन को आगे आना चाहिए, ताकि जो लोग हैं इस बात से राहत माने कि बिजली बिल और मकान का किराया और दुकान का किराया है, वो रोजमर्रा के जो खर्चे हैं या स्कूल की फीस लगा लीजिए, ये तीनों चारों खर्चे हैं जो काफी जरूरत है, जिन लोगों ने मांग भी की है, दुकानदार हैं। ये फिर से आपको तस्वीरें दिखा दें कि बाजार की और भी तस्वीरें हैं। ये मुख्य रास्ता है ये, लेकिन कुछ लोग जो आपको दिखाई दे रहे हैं बेवजह जो घर से हैं, ये देख सकते हैं तीन तीन एक बाइक पर हैं। प्रशासन को आगे आकर इन पर कार्रवाई करनी चाहिए ताकि इस तरह के जो लोग हैं रोड पर जो घूम रहे हैं उन पर कार्रवाई की जरूरत है, सख्ताई की जरूरत है। दुकानदारों ने इस बात को जरूर मान लिया, लेकिन बाजार में जो बेवजह लोग हैं इन पर सख्ताई की जरूरत है, प्रशासन को आगे आने की जरूरत है। ये बाजार आपको दिखाई दे रहा है पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है। ये लॉकडाउन इस बाजार का जो दुकानें हैं पूर्ण तरीके से बंद हैं। दुकानदारों की एक ही सिर्फ मुख्य मांग है कि कोरोना की अगर चैन तोड़नी है तो अगर लंबा लॉकडाउन चल सकता है, लंबा लॉकडाउन चलने के लिए सहयोग भी है प्रशासन का और सरकार का भी, लेकिन मुख्य मांग सिर्फ यही है कि जो रोजमर्रा के जो खर्चे हैं, जिनके लेकर किराए का जो दुकान है उसका किराए की कहीं ना कहीं माफी हो, बिजली बिल की माफी हो, या अन्य जो खर्चे हैं जैसे दुकानों के जो खर्चे हैं, आप देख सकते हैं ये पूर्ण तरीके से लॉकडाउन है। इस बाजार की सिर्फ एक ही डिमांड है कि कहीं ना कहीं जो रोजमर्रा के खर्चे हैं, आप मानते हैं कि एक दुकान का किराया पाँच सौ रुपए है, मकान का किराया पाँच सौ रुपए है और पाँच सौ रुपए अन्य खर्चे, मतलब पंद्रह सौ रुपए एक व्यक्ति का खर्चा, और जिससे कि दुकान चलती थी और घर भी चलता था, लेकिन वो आज पूर्ण तरीके से बंद है। तो कहीं ना कहीं प्रशासन और सरकार को इस पर निर्णय करना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए। जी
प्रशासन का इतने दफा आपने जिक्र किया, इतनी बड़ी तस्वीर और गहरी तस्वीरें आपने दिखाई, सन्नाटा पसरा हुआ है, नो डाउट लॉकडाउन को फॉलो किया है लोगों ने, लेकिन जहां प्रशासन की जरूरत है, अगर यहाँ पर कोई घरों से बाहर निकलता है तो क्या, कोई बिना मास्क निकलता है तो क्या, यहाँ प्रशासन की सख्त जरूरत है। मैंने एक भी नाका यहाँ पर नहीं देखा, कहाँ है पुलिस वाले? और इतनी देर से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, मैं लगातार दूसरे दफा आपके साथ जुड़ी हूँ लाजपत, एक भी पुलिस पी सी आर मुझे तस्वीरों में कहीं नजर नहीं आई गश्त करते हुए।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल अनामिका, ये बड़ा बाजार है और काफी बड़े जो एरिया है, पुलिस की कहीं ना कहीं जरूर कमी दिखाई दे रही है, पी सी आर की जरूर कमी दिखाई दे रही है, लेकिन जो कोरोना योद्धा हैं, देखिए आपको बता दूं दिल्ली की दहलीज पर जो किसान बैठे हुए हैं उनका भी कहीं ना कहीं सरदर्दी है, प्रशासन की भी सरदर्दी है और स्वास्थ्य विभाग के लिए भी सरदर्दी है, क्योंकि जो
बिल्कुल, और प्रशासनिक अधिकारियों से ये सवाल आप पूछे जरूर जब आप उनसे अगली दफा मुखातिब हो तो कि गश्त को लेकर आपने चीजें बढ़ाई हैं क्या? फिलहाल बहुत शुक्रिया लाजपत इस तमाम जानकारी के लिए। पूर्व निदेशक स्वास्थ्य सेवाएं haryana से हमारे साथ डॉक्टर पंकज वत्स जुड़ गए, आप हेल्थ एक्सपर्ट है, बहुत स्वागत कर रही हूं मैं सर एक बार फिर से आपका। आज संपूर्ण लॉकडाउन का पहला दिन, एक सवाल लोगों के जहन में ये भी है, जो लोग पलायन नहीं करके गए और अब चाह रहे हैं कि घर लौट जाएं क्योंकि वो डर गए हैं कि haryana में तो कह रहे थे लॉकडाउन नहीं होगा, हो गया लॉकडाउन, कहीं देश में ना हो जाए, इससे पहले घर लौट जाएं। क्या देश में लॉकडाउन हो जाना चाहिए?
देखिए, मुझे लगता है कि haryana में जो कुछ होता है वो सारे देश में हो ही जाता है बाद में, और आपके चैनल के माध्यम से सारे एक्सपर्ट्स की और हम सब लोगों की राय यही बन रही थी कि इस समय जो है वो लॉकडाउन हो जाना चाहिए। लॉकडाउन होने का कारण सुन लीजिएगा। अगर लॉकडाउन नहीं है तो सारी व्यवस्थाएं अपना अपना काम कर रही हैं और जितना ध्यान इस बीमारी महामारी से मेडिकल इमरजेंसी को टैकल करने के लिए जितना वर्कफोर्स चाहिए उतना उपलब्ध नहीं होता है। इसलिए मैंने आपके चैनल के माध्यम से बार बार ये गुहार लगाई थी कि कंप्लीट शटडाउन होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ताकि जितनी भी मैन पावर, जितने भी संसाधन गवर्नमेंट के डिस्पोजल पे है वो सभी के सभी इस health emergency, national health emergency को टैकल करने में लगे। सारी वर्क।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर पंकज। वक्त होता थोड़ा और विस्तृत हम यहाँ पर बात कर सकते थे। फिलहाल कमांड के लिए लगातार आ, मुझे वाइंड अप के लिए कमांड लगातार मिल रही है, रुकना होगा। नमस्कार।